नमस्कार दोस्तों दोस्तों पहले के समय में महिलाए अपने चेहरे की दंगत निखारने के लिए मलाइक उपयोग करती थी लेकिन अब ये जगा फेरनेस क्रीम ने ले ली है हाला कि इसका उपयोग कुछ समय के लिए फायदेमन होता है लेकिन उसके बाद त्वचा पर तरह तरह की समस्या उत्पन होने लगती है इसलिए अगर आप अपनी त्वचा की समस्यां से बचना चाते हैं और अपने चेहरे पर एक प्राकरतिक चमक चाते हैं तो आपको अपने घर में जमा की गई मलाई का उपयोग करना चाहिए क्योंकि यह है एक नैचुरल मॉस्चराइजर होता है जिससे ना सिर्फ आपके चेहरे के दंगत निखरती है बलकि त्वचा समंदी अन्य समस्या भी दूर हो जाती है तो चलिए दोस्तो जानते हैं मलाई के कुछ ऐसे फायदे जिनके उपयोग से आपके चेहरे पर निखार खिल के निखर आता है दोस्तो मलाई हर तरह की त्वचा के लिए एक बहुती बड़िया नैचुरल मॉस्चराइजर है चेहरे पर मलाई की 15-20 मिनट तक मसाज करके आप पानी से धोलें इससे त्वचा के जो डैमेज टिशूज होते हैं वो सब रिपेर हो जाते हैं और हमारी स्किन काफी हैल्दी और चमकदार बनती है और अगर आप ग्लोईंग त्वचा चाते हैं तो इसके लिए मलाई के साथ शेहत की थोड़ी सी मातरा लेकर एक पेश्ट बनालें फिर इसे त्वचा पर लगाएं और 10-15 मिनट के लिए लगा कर छोड़ दें और फिर उसके बाद आप ठंडे पाने से चैरे को धोलें अगर आप रोजाना ऐसा करते हैं तो आपके चैरे की चमक बरकरार रहेगी अब कुछ लोग चैरे की काले दाग धब्बो को दूर करने के लिए फेर्लेस क्रीम का इस्तमाल करते हैं जिससे कुछ भी फायदा नहीं होता है इस समस्य को दूर करने के लिए सबसे बड़िया उपाए माना गया है मलाई का उप्योग आप मलाई और नीमू के रस को मिलाएं और इसका पेश्ट बनाकर चैरे पर लगाएं फिर कुछ देर बाद इसे हलके गर्म पाने से धोलें अगर आप इसका उप्योग करते हैं तो आप कुछ दिनों में ही काफी अंतर नजर आने लगेगा और अगर आप मेंसे किसी के चैरे पर मुहासो की समझ से है तो मुहासो से निजात पाने के लिए आप शहर को मलाई में मिलाकर एक पेश्ट बना ले और फिर इस लेप को आप चैरे पर लगाकर 15 मिनिट के लिए छोड़ दे फिर इसके बाद हलके गर्म पाने से आप चैरे क पर भी क्लिक कर लें अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं दोस्तों तब तक के लिए नमस्कार